Hello guys welcome back to another video guys Samsung Galaxy S23 and Samsung Galaxy S22 Ultra दोनों के बीच में काफी लोगों के मन में एक confusion है, क्योंकि BBD Sale लाइव हो चुका है और Amazon Great Indian Festival sale ये भी लाइव हो चुका है। S23 और S22 ultra दोनों का प्राइस ऑलमोस्ट लगभग सेम ही है। तो इस प्राइस रेंज में काफी लोगों के मन में confusion आ रहा है कि S23 better होगा या फिर S22 ultra better होगा। दोनों ही फोन में क्या प्रोज है, क्या कौन से, कहाँ पे कौन सा फोन बेटर निकल के आता है, तो कौन सा फोन लेना चाहिए, कौन सा फोन नहीं लेना चाहिए, तो जो भी डाउट्स एंड confusion है मैं सभी के सभी इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा और आप इस वीडियो को देखने के बाद सही फोन चूज कर पाओगे अपने यूज के हिसाब से। ओके, तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो मेक श्योर के वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ, लेकिन आप यार फटाफट से शुरू कर दो सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक जरूर करना। मन में कोई डाउट कुछ सवाल तो you can DM me on Instagram, link in description box. सबसे पहले आपके सामने मैं शेयर करता हूँ Galaxy S23 versus S22 Ultra दोनों में क्या डिफरेंस है, ऑन पेपर क्या देखने को मिलता है डिफरेंस, दोनों में क्या प्रोज है क्या कॉन्स है। Galaxy S23 का इन हैंड फील काफी अलग है। ये एक छोटा फोन है, कॉम्पैक्ट फोन है, काफी हैंडली फील होता है। तो ये आपको S22 Ultra से काफी छोटा निकल के आता है। तो S22 Ultra जो है काफी बड़ा फोन देखने को मिलता है। तो आपको अगर एक छोटे फोन चाहिए, कॉम्पैक्ट फोन चाहिए लाइक iPhone 13 14 की तरह, तो आप S23 की तरफ जा सकते हो। वहीं अगर आपको एक बड़े फोन चाहिए, वीडियो वॉचिंग एक्सपीरियंस काफी अच्छा चाहिए आपको और थोड़ी सी Battery Backup भी काफी अच्छा चाहिए, तो आप जो है S22 Ultra की तरफ जा सकते हो। Galaxy S23 जो है वो लेटेस्ट लॉन्च है सैमसंग का और S22 Ultra एक साल पहले लॉन्च हुआ था। तो इसीलिए जब भी कोई फोन नया लॉन्च होता है, खासकर सैमसंग के S series का, तो हमेशा न्यू लॉन्च फोन में जब भी कोई एक सीरीज बाद में आता है उसके, तो काफी सारे इंप्रूवमेंट किए जाते हैं। मतलब कि जो सीरीज में पहले आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहे थे वो सारे प्रॉब्लम्स को नए वाले आने वाले सीरीज में एलिमिनेट किए जाते हैं। तो इसलिए आपको इस फोन में काफी सारे प्रॉब्लम को यहाँ पर एलिमिनेट किया गया है Galaxy S23 series में। प्रोसेसर आपका काफी इंप्रूव किया गया है। जो, जो प्रोसेसर है आपको Galaxy S23 में मिलता है स्नैपड्रैगन 8 Gen 2, जो 8 Gen 1 से फार बेटर है। जो 8 Gen 1 था लास्ट ईयर S22 series में काफी थ्रॉटलिंग कर रहा था, कहीं कहीं भी आपको हीटिंग इश्यूज भी फेस करने पड़ रहे थे। फोन हीट होने की वजह से आपको बैटरी ड्रेनिंग भी काफी ज्यादा फास्ट हो रहा था और कहीं कहीं पे कैमरा में ज्यादा थ्रॉटल भी कर रहा था। मतलब कि अगर आप 4K video record करते थे कहीं कहीं पे, तो आपको कहीं कहीं पे जिटरिंग और लैग ज्यादा देखने को मिल रहा था और हीटिंग इशूज भी था। तो इसको फिक्स किया गया है आपको नए S23 series में विद स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 के साथ में। तो ये वाला जो प्रॉब्लम है आपको S23 में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। फोन आपका कभी भी ओवरहीट नहीं होता है और फोन में थ्रॉटलिंग वगैरह भी देखने को नहीं मिलता है। और फोन ओवरहीट ना होने की वजह से Battery Backup भी काफी अच्छा आपको निकाल के यहाँ पर देता है S23 series. और दूसरा जो इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है वो आपको लो लाइट में, लो लाइट में वीडियो का परफॉर्मेंस, फोटोज का परफॉर्मेंस S23 series में काफी इंप्रूव किया गया as compare to S22 Ultra. Videos में खासकर ओवर शार्पनिंग का एक प्रॉब्लम था S22 series में डे लाइट में, जो उसे अभी S23 series में फिक्स किया गया है। यानी S23 series का जो वीडियो है, खासकर S23 की बात करें तो इसकी वीडियोस में काफी कुछ इंप्रूवमेंट किए गए पहले से। डायनामिक रेंज के ऊपर भी अच्छा काम किया गया है और लो लाइट में भी काफी अच्छा यहाँ पर काम करता हुआ दिखता है S23 series. बात करें अगर सॉफ्टवेयर की, तो एक अपडेट जो है, एक अपग्रेड जो है वो आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे S23 series में as compare to S22 Ultra. चलिए अब S22 Ultra में क्या कुछ बेटर देखने को मिलता है आपको as compare to S23।
सबसे पहले यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले है वो आपको बेटर देखने को मिलेगा, क्वाड एचडी मिलता है आपको देखने को, काफ़ी लंबे साइज का डिस्प्ले मिलता है 6.7 इंच का। और दूसरी बात है S22 ultra में आपको एस पेन देखने को मिलता है। और कैमरे की बात करें तो कैमरे में आपको एक पेरिस्कोप सेंसर देखने को मिलता है जिससे आप 100x तक जूम कर सकते हो और 10x optical zoom तक जाता है। हालांकि ये 100x zoom जो है आपको डेली लाइफ में उतना आपको ज़्यादा यूज यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। S23 से भी आप आराम से 30x तक जूम कर सकते हो, तो पेरिस्कोप सेंसर का उतना आपको ज़्यादा यहाँ पर ज़रूरत देखने को नहीं लगता है। S23 में ट्रिपल कैमरा मिलता है, मेन, अल्ट्रा वाइड और टेलीफोटो, तीनों ही कैमरा से पिक्चर काफ़ी अच्छी निकल के आती है। तो पिक्चर के मामला में दोनों ही फोन सेम है, बट कहीं कहीं पे S23 series far better निकल के आ जाता है, जैसे लो लाइट में और वीडियोज में। और बात करेंगे Battery Backup की, तो Battery Backup जो है यहाँ पर S23 की सिर्फ बात करें तो S23 का जो Battery Backup है S22 ultra से थोड़ा सा कम है, क्योंकि S23 जो है थोड़ा सा कॉम्पैक्ट फोन है, इसकी वजह से आपको जो बैटरी का जो एम एच है वो भी कम देखने को मिलता है, थर्टी नाइन हंड्रेड एम एच की बैटरी। तो Battery Backup जो है मुझे 45 मिनट आधे घंटे का Battery Backup आपको कम देखने को मिलता है as compare to S22 ultra, but उतना कुछ ज़्यादा फर्क आपको देखने को नहीं मिलता है। ये आपके यूज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा यूज़ करते हो, कितना हेवी टास्किंग करते हो। लेकिन वही अगर आप एक हेवी टास्किंग करते हो या फिर ज़्यादा गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको S22 ultra लेना चाहिए, क्योंकि उसका Battery Backup थोड़ा ज़्यादा है। लेकिन वही अगर आप पावर की बात करेंगे, अगर आपको पावरफुल फ़ोन चाहिए अच्छे से ऑप्टिमाइजेशन के साथ में, तो आप S23 series के ऊपर जा सकते हो, क्योंकि जो स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 है उसके ऊपर काफ़ी कुछ इंप्रूवमेंट किया गया। तो अब बात करते हैं प्राइस की। Galaxy S22 ultra का प्राइस यहाँ पर देखने को मिलता है 80,000, यानी जो टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला जो वेरिएंट है वो आपको मिलता है 79,999 में, और सेम ही प्राइस आपको देखने को मिलता है S23 का भी। और ऑफलाइन में दोनों ही फोन में आपको 8,000 का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलता है, तो आपको ये फोन आराम से 70,000 72 तक आराम से ये फोन देखने को मिल जाएगा। लेकिन जब सेल स्टार्ट होगा तो S23 जो है आपको अंडर 60 के देखने को मिलने वाला है, और वन ट्वेंटी एट जी बी वाला जो वेरिएंट है वो आपको मिलेगा 55 से लेकर 50,000 के बीच में। वहीं आपको S22 ultra ये भी आपको सेमी प्राइस में देखने को मिलेगा। लास्ट टू मंथ से मैं S23 को यूज कर रहा हूँ, तो मुझे S22 ultra से काफी चीजें यहाँ पर इंप्रूव की गई है। तो अगर मैं आपको एक रिकमेंड करूंगा तो आप S23 ले सकते हो S22 ultra के जगह पे। बाकी का ये आपके चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है, आपके यूज के ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या यूज करते हो। मैंने ऑलरेडी वीडियो में सारा कुछ आपके सामने शेयर कर दिया है। मेरे हिसाब से S23 better होगा, या फिर थोड़े से पैसे अगर और इन्वेस्ट कर सकते हो तो S23 plus ले लो, फिर फार बेटर होगा, क्योंकि उसका जो बैटरी है काफी अच्छा बैकअप निकाल के देता है और डिस्प्ले साइज भी काफी बड़ा है। और अगर आपके पास कार्ड वार्ड है तो कार्ड के साथ में आराम से यहाँ पर आप 4 से पांच हजार रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट ले सकते हो। और अगर आपके पास कोई पुराना फोन है, कोई ओल्ड फोन है जिसे आप मार्केट में सेल करना चाह रहे हो बट उसकी मार्केट वैल्यू काफी कम है ऑफलाइन में, तो आप उसे ऑनलाइन में एक्सचेंज कर सकते हो। और एक्सचेंज वैल्यू यहाँ पर पांच हजार रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट चल रहा है, यानी पांच हजार रुपये ऑफ मिलेगा आपको जब आप कोई प्रोडक्ट एक्सचेंज करोगे। तो यहाँ पर और भी ज्यादा बेनिफिट आप ऐड कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से गाइस S23 better होगा, बट ये आपकी चॉइस है आपको कौन सा फोन बेटर लगता है। गाइस तो आज के लिए इतना ही काफी, हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो के रिगार्डिंग, दोनों ही फोन के रिगार्डिंग कुछ भी जानना है, कुछ भी पूछना, कुछ क्वेरीज है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए हम मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं इसी टाइप की क्वालिटी कंटेंट आपके लिए लेकर आता रहता हूँ जो आपके लिए काफी यूजफुल होती है। तो टेक केयर।